Hello friends, welcome to BPSC Darpan. किस युद्ध में मैसूर, मराठों तथा हैदराबाद के निजाम द्वारा संयुक्त रूप से अंग्रेजों के विरुद्ध रहने का फैसला किया गया था? यह आंग्ल प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर तक चला था। ब्रिटिश सरकार द्वारा आधुनिक शिक्षा के प्रचार प्रसार की ओर पहला कदम कब बढ़ाया गया? यह अठारह सौ तेरह में बढ़ाया गया था। 1906 में डिप्रेस्ड क्लासेज मिशन सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो बी आर शिंदे ने की थी। किस स्वतंत्रता सेनानी ने गौ हत्या विरोधी समिति, लाठी तथा अखाड़ा क्लब की स्थापना की थी? तो बाल गंगाधर तिलक ने की थी। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान शहीद हुए किस महिला क्रांतिकारी को बूढ़ी गांधी कहा जाता है? यह मातंगिनी हजारा को कहा जाता है बूढ़ी गांधी। कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने नारा दिया कि स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा? यह लखनऊ अधिवेशन जो 1916 में हुआ था। यह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है यह अधिवेशन। इसके पीछे कई वजह है। इसकी पहला वजह तो यही है कि स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, जिसे बाल गंगाधर तिलक ने लखनऊ अधिवेशन जो 1916 में दिया था। सेकंड दूसरी चीज़ यह है कि गांधी जी ने इस अधिवेशन में भाग लिया था। कई जगह आपको पहली बार लिखा होगा, लेकिन 1915 में स्वदेश लौटने के बाद गांधी जी ने पहली बार किस अधिवेशन में भाग लिया, तो यह है 1916 का लखनऊ अधिवेशन। लेकिन यदि क्वेश्चन सिर्फ पूछे कि गांधी जी ने पहली बार कब भाग लिया था, तो यह 1901 के कलकत्ता अधिवेशन में भाग लिया था। ठीक है, लेकिन यदि ये क्वेश्चन इस तरह से ट्विस्ट कर दे कि गांधी जी ने 1915 में स्वदेश लौट-, लौटने के बाद किस अधिवेशन में पहली बार भाग लिया, तो यह 1916 के लखनऊ अधिवेशन में भाग लिया। दूसरी चीज़, गरम दल और नरम दल को इसमें मिला दिया गया, एक साथ कर दिया था। जो 1907 में जो गरम दल और, अ, नरम दल में जो विभाजन आ गया था, कांग्रेस में जो विभाजन हुआ गरम दल और नरम दल के रूप में, वो 1916 में पुनः एक साथ कर दिया गया। दूसरी चीज़, मुस्लिम लीग जो कांग्रेस से अलग थे, उसे भी 1916 के अधिवेशन में एक साथ एक मंच पर बैठाया गया था। इस तरह से 1916 का लखनऊ अधिवेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट है, मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने पहली बार भाग लिया था? तो यह भी था लखनऊ अधिवेशन 1916 में। जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि लखनऊ अधिवेशन जो कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन 1916 में था, उसमें एक ही मंच पर मुस्लिम लीग को भी लाया गया था। और मुस्लिम लीग के जो इसी लखनऊ अधिवेशन जो 1916 में हुआ, उसमें पहली बार मोहम्मद अली जिन्ना ने भाग लिया था, जो लास्टली आप जानते हैं पाकिस्तान नाम का देश विभाजित करके बनवाया था, जिसमें उसका मुख्य योगदान था।
गुरुवायूर सत्याग्रह का संबंध किससे था? यह दलित और पिछड़ों को मंदिर में प्रवेश से था। मतलब पहले जैसे कि आप जानते भी होंगे, दलित और पिछड़ों को मंदिर में प्रवेश करना वर्जित था, तो उन्हीं को प्रवेश दिलाने के लिए गुरुवायूर सत्याग्रह चलाया गया था। प्री कृष्ण पी कृष्ण पिल्लई, ए के गोपालन जैसे नेताओं ने किस सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? तो यह था गुरुवायूर सत्याग्रह। यही सीखा, यही सत्याग्रह जो दलित और पिछड़ों को मंदिर में प्रवेश दिलाने के लिए किया गया था। रेबिलियन अठारह सत्तावन की रचना कि, किसकी रचना है? यह पीसी जोशी की रचना है। रेबिलियन अठारह सत्तावन नाम से पीसी जोशी ने एक बुक लिखा है। इस वीडियो के माध्यम से आपके नॉलेज में थोड़ा भी इंक्रीमेंट हुआ हो या आपने उससे कुछ भी सीखा हो तो आप उसे ज़रूर लाइक कर दें। साथ ही इस चैनल पर नए हैं, अभी तक उसे सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद।